हेलो दोस्तों, आज हम लोग पढ़ेंगे इंटरमिटेंट डिजीज, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए और साथ साथ अपने डेली लाइफ प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। तो आइए देखते हैं इंटरमिटेंट डिजीज क्या होती हैं। ये सेक्शन 231 से 244 तक दिया है, ठीक है। तो the intermittent disease are those disease which recur at certain period, ठीक है। तो ऐसी डिजीज जो एक सर्टेन टाइम पे रिलैप्स करती हैं उनको इन्होंने इंटरमिटेंट डिजीज बोला है, ठीक है। ये दो तरह के हैं, टिपिकल इंटरमिटेंट डिजीज और अल्टरनेटिंग डिजीज। तो टिपिकल और अल्टरनेटिंग हम लोग एक एक करके देखेंगे क्या होते हैं। टिपिकल इंटरमिटेंट डिजीज सेक्शन 233 से शुरू हुआ है। इसमें लिखा हुआ the morbid state of a fixed character. ध्यान देने वाली बात है कि ऐसी डिजीज जो फिक्स्ड कैरेक्टर की हैं, return at a fixed period, ठीक है। यही दोनों में अंतर है। अल्टरनेटिंग डिजीज में डिजीज रिलैप्स करेगी, दूसरी डिजीज भी आ सकती है, लेकिन टिपिकल इंटरमिटेंट डिजीज में क्या होगा, फिक्स कैरेक्टर की डिजीज जो है फिक्स्ड पीरियड पे रिटर्न करेगी, ठीक है। While patient is apparently in good health, कहने का मतलब है जिस पीरियड में डिजीज आएगी उसी कंडीशन में पेशेंट थोड़ा सा इधर उधर रहेगा, बाकी फिर अपने आप डिजीज ठीक हो जाएगी, फिर वो गुड हेल्थ में आएगा, फिर डिजीज एक सर्टेन पीरियड आएगा, फिर से उसे डिजीज हो जाएगा, फिर गुड हेल्थ को वो आएगा, फिर से एक सर्टेन पीरियड आएगा जिसमें उसे डिजीज हो जाएगा। लेकिन ये जो भी डिजीज हो रहा है वो एक सेम डिजीज हो रहा है। टिपिकल इंटरमिटेंट डिजीज हम लोग पढ़ रहे हैं, तो यही मैंने बात यहाँ लिखा हुआ है कि अगर किसी बंदे को डिजीज हो रहा है, जैसे कि अगर 11 से 12 के बीच में उसको डिजीज हो रहा है, सरदर्द हो रहा है, तो फिर 11-12 के बाद से हो 2 3 4 5, फिर अगले दिन 11-12 बजे फिर उसको जो है सरदर्द होने लग रहा है, बाकी टाइम वो गुड हेल्थ और एंजॉय कर रहा है, ठीक है। दीज आर टू टाइप्स, ठीक है, ए फेब्राइल या नॉन फेब्राइल, जो कि सेक्शन 234 में लिखा हुआ है। ए फेब्राइल या नॉन फेब्राइल मतलब ऐसी डिजीज जो इसमें फीवर नहीं हो, ठीक है। तो बिना फीवर वाली disease, it observe in a one single patient at a time, ठीक है। These are the chronic disease, ठीक है। हम लोग जो है टिपिकल इंटरमिटेंट डिजीज को दो भागों में बांटा है, यानी कि तो single patient at a time, disease भी टिपिकल में क्या था, डिजीज भी एक ही थी और बंदा भी एक ही था। तो these are the chronic disease. ऐसे ए फेब्राइल वाले जो है कैसे होंगे, क्रोनिक डिजीज होंगे, mostly psoric origin but seldom complicated with syphilis. कभी कभी ये सिफिलिस भी हो जाते हैं, लेकिन मोस्टली जो है कैसे होते हैं, सोरिक इन ओरिजिन होते हैं। इनका ट्रीटमेंट करेंगे कैसे ए फेब्राइल वालों का, अगर सोरिक नेचर, नेचर के हैं तो हम एंटी सोरिक मेडिसिन देंगे, अगर सिफिलिस है तो एंटी सिफिलिटिक मेडिसिन देंगे, ठीक है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि शुरू में आप some dose of cinchona bark अगर आप दे दे रहे हैं, मतलब चाइना ऑफिसिनलिस की मेडिसिन अगर आप दे रहे हैं, तो हो सकता है बंदा ठीक हो जाए। अगर नहीं हो रहा है तो आप एंटीसोरिक और एंटीसिफिलिटिक जैसा भी टोटलिटी के बेस पे मेडिसिन निकले वैसा आप देंगे, ठीक है। तो ये बात कितने aphorism में लिखा हुआ है, 234 में।
टिपिकल इंटरमिटेंट डिजीज का दूसरा भाग है फेब्राइल इंटरमिटेंट डिजीज या फिर इंटरमिटेंट फीवर, यानी कि पहले वाले में क्या था, फीवर नहीं आ रहा था, इसमें फीवर आ रहा है। अब इसमें फीवर आ रहा है तो ये सेक्शन 235 से 244 तक लिखा हुआ है, ठीक है। क्या हैनीमैन सर ने इसको जो है क्लासिफाइड किया है चार भागों में। जरा देखते हैं चार भाग कौन कौन से होते हैं। फिर से मैं बता दूं, फेब्राइल के चार भाग हुए हैं, तो चलो ठीक है देखते हैं। एस्पोरेडिक या एपिडेमिक इंटरमिटेंट फीवर, ठीक है, this is the intermittent fever. कैसे होते हैं स्पोरेडिक वाले कैरेक्टर क्या होगा? In this type of fever each paroxysms is composed of cold heat. या तो उस बंदे को फीवर आ रहा है, क्योंकि फीवर तो पढ़ ही रहे हैं हम लोग, तो जो फीवर आ रहा है हो सकता है उसे पहले कोल्ड हो यानी चिल हो फिर हीट हो, या फिर पहले हीट हो रहा हो उसे फिर चिल हो रहा हो, या फिर हो सकता है कोल्ड हीट और स्वेट तीनों हो सकते हैं, ठीक है। तो इस कैरेक्टर के साथ ये लेके आते हैं। तो इनका ट्रीटमेंट कैसे करेंगे हम? ट्रीटमेंट है इनका selection of medicine should be common, यानी कि रेयर मेडिसिन आप देंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप तुरंत जो है केस टेकिंग करके जो है कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी निकालेंगे, हालांकि आप जो सिम्टम दे रहा है पेशेंट उसके बेसिस पे आप टोटलिटी बनाएंगे, यानी कि आपको कॉमन मेडिसिन शुरू में आपको यूज करना है, not antipsoric या एंटीसोरिक मेडिसिन, लेकिन आपको सिमिलर तो देना ही है, ठीक है। लेकिन हाँ, इनका कहने का मतलब है सेक्शन 235 इन्होंने क्यों एंटीसोरिक मेडिसिन मना किया, अभी हम लोग आगे देखेंगे। लेकिन यह है कि आप कॉमन मेडिसिन यानी कि रेयर मेडिसिन आप यूज करिए शुरू में, लेकिन but the symptom take at the time when, हाँ सिम्टम लेंगे किस समय, तो but symptom take at that time when the patient free from fever, by this we get most appropriate medicine. जैसे देखिए मैं एक बात बता रहा हूँ, क्या लिखा हुआ बात, जैसे कि चिल हुआ, हीट हुआ, फिर स्वेट हुआ, तो सिम्टम आपको लेना कब है? सिम्टम आपको एक फीवर के दौरान चिल, हीट और स्वेट के वक्त नहीं लेना है। हैनीमैन सर कहते हैं कि आप सिम्टम लीजिए कहाँ पे, जब वो बिल्कुल फ्री फ्रॉम हो, फ्री फ्रॉम फीवर हो, आप इस वक्त केस लीजिए और उसके हिसाब से आप मेडिसिन दीजिए। मेरी बात को समझिएगा आप लोग। हैनीमैन सर कहते हैं कि जब उसको डिजीज है यानी कि फीवर है, तब आप उस वक्त मेडिसिन ना दीजिए, मेडिसिन भी ना दीजिए और केस भी ना लीजिए। केस आप कब लीजिए, जब ये बंदा जो है फ्री फ्रॉम सिम्टम है, यानी कि यहाँ पर है, कोई डिजीज नहीं है, नॉर्मल कंडीशन पे है अगर ये बंदा, तब आप जो है केस लीजिए और उसके हिसाब से आप मेडिसिन दीजिए, ठीक है। और मेडिसिन देने का समय भी इन्होंने बोला है क्या कि जब इस बंदे का फीवर कम हो रहा हो, यानी कि फ्री फ्रॉम फीवर है, तब आप मेडिसिन दीजिए। दोनों बात समझ में आई? मैं एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ। हैनीमैन सर बोलते हैं कि आपको केस कब लेना है, तो केस हमें तब लेना है जब वो फ्री फ्रॉम फीवर हो, यानी जब उसे बुखार नहीं है, फीवर नहीं है, वो डिजीज नहीं है तब। क्योंकि हम लोग इंटरमिटेंट पढ़ रहे हैं ना, तो इंटरमिटेंट में अल्टरनेट करके आएगा, ऐसा नहीं है कि लगातार फीवर बना हुआ रहेगा। तो इंटरमिटेंट डिजीज में चिल हुआ, हीट हुआ, स्वेट हुआ, चलो ठीक है, फिर यहाँ से इसको आराम मिल रहा है, ठीक है। तो इस आराम वाले पीरियड में हम केस लेंगे, फिर मेडिसिन निकालेंगे और मेडिसिन भी इसी पीरियड में देंगे।
ठीक है, तो यही बात मैंने यहाँ लिखा हुआ है, but the symptom take at the time when the free from fever, by this we get most appropriate medicine. इससे हम मोस्ट अप्रोप्रिएट मेडिसिन निकाल सकते हैं। सेक्शन 235 में लिखा हुआ बात। दोस्तों आप चाहे कितनों भी कोई भी बुक पढ़ लें, लेकिन आपको एक बार Organon से होकर गुजरना पड़ेगा, ठीक है। तो Organon मस्ट पढ़िए। आप इस वीडियो को, लेक्चर को देखिए, फिर आप Organon के एक एक aphorism को पढ़िए, पक्का आपको बात समझ में आएगी। दूसरी बात आ रही है कि ऐसे लोगों में ट्रीटमेंट तो हम लोग कर दिया, मेडिसिन हमने सिलेक्शन कर लिया, लेकिन देंगे कैसे? Time of administration of medicine या रेमेडी एट टू थर्टी सिक्स सेक्शन में लिखा हुआ है। तो most appropriate time is when the temperature, sorry, when the termination of paroxysms immediately after it. जैसे कि पैरोक्सिम शुरू हुआ, शुरू हुआ, हीट हुआ, अब ये कम हो रहा है तो टर्मिनेट हो रहा है यहाँ पे, आप इस समय जो है मेडिसिन दे दीजिए। By this medicine have chance to restore the health without any great disturbance. यानी कि जब बंदे को आराम हो रहा हो, यानी इस टाइम आप मेडिसिन दीजिए। फीवर के दौरान मेडिसिन देने के लिए हैनीमैन सर ने मना किया है। तो आपको एक ग्राफ से समझ में आ गया होगा कि एक नॉर्मल है, इधर टेम्परेचर बढ़ रहा है, इधर टाइम बढ़ रहा है, ठीक है। तो नॉर्मल कंडीशन है, बंदे को फिर चिल हुआ, हीट हुआ, फिर स्वेट हुआ। आप ये जैसे ही यहाँ पे आया बंदा, यहीं पे आप मेडिसिन दे दीजिए, ठीक है। केस भी यहीं लीजिए, टोटलिटी भी इसी टाइम पे बनाइए जब उसको फीवर नहीं है, मेडिसिन भी आप उसी टाइम पे दीजिए जब उसे फीवर नहीं है। चलिए अच्छा, बात कर रहे हैं कि आगे aphorism में लिखा हुआ है कि अगर आप यहाँ पर मेडिसिन देंगे, जैसे देखिए बात को समझिएगा, यहाँ पे जैसे ही फीवर शुरू हो रहा है, या फिर यहाँ पे आप मेडिसिन दे रहे हैं, या फिर यहाँ पे, यानी ड्यूरिंग फीवर आप दे रहे हैं, तो चूंकि हम सिमिलिमम मेडिसिन देंगे तो हम मेडिसिन हमें पता है कि क्या करती है, सेम कॉज करती है। तो हो सकता है कि मेडिसिनल एक्शन और हमारे पास जो डिजीज थी पहले से वो दोनों मर्ज हो जाए और हमें एग्रेवेशन देखने को मिल जाए। मैं क्या बोल गया, मैं बोल रहा हूँ अगर आप यहाँ पे अगर मेडिसिन दे रहे हैं, ठीक है, तो हो सकता है जो मेडिसिन का सिम्टम आएंगे और जो बंदे को पहले से सिम्टम है दोनों मर्ज कर जाएं और फीवर और ज़्यादा आपका बढ़ जाए। इसलिए हैनीमैन सर बोलते हैं कि जब यहाँ पर एंड हो रहा हो फीवर तब दीजिए, ना कि स्टार्टिंग में दीजिए, ठीक है। I hope बातें समझ गए होंगे आप लोग। तो लिख लीजिए, but we, but if we took medicine immediately before, यानी कि starting of paroxysms, then the action of medicine coincide with natural disease. समझ में आ गई बात? अगर आप तुरंत शुरू में ही दे रहे हैं तो क्या होगा, कोइंसाइड कर जाएगी। यहाँ पर आप दे रहे हैं तो ठीक है, लेकिन अगर आप यहाँ पर देंगे तो क्या होगा, कोइंसाइड कर जाएगी and cause violent reaction in the organism. ये सेक्शन 236 में लिखा हुआ। आप बिल्कुल इस वीडियो को देखने के बाद से aphorism को जरूर टच करें। But if stage of apyrexia, ठीक है, एपायरेक्सिया is very short, यानी कि फीवर बहुत शॉर्ट इंटरवल का है, एंड वेरी बैड फीवर, ठीक है, यानी कि आपको बिल्कुल कम समय दे रहा है, आपको बिल्कुल ये टाइम नहीं दे रहा है, जो लंबा सा यहाँ पर हमने बनाया था पिछले पेज पे, ये बिल्कुल आपको कम समय दे रहा है। तो आप क्या करेंगे, तो करेंगे the dose of medicine should be administered during decline period of paroxysms, ठीक है, यानी कि आप यहाँ पर दीजिए, जहाँ पर ये डिक्लाइन कर रहा है उस वक्त दीजिए, क्योंकि अब तो शॉर्ट पीरियड है तो आप यहाँ दे नहीं सकते क्योंकि यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, तो आप यहाँ डिक्लाइन वाले जगह पे दीजिए, ठीक है। तो मेडिसिन टेक हेयर मैंने लिखा भी है, ये बात किस aphorism में लिखा हुआ है, 237 aphorism में लिखा हुआ है।
रिपीट कैसे करेंगे aphorism में? तो रिपीटिशन ऑफ मेडिसिन, ये सब इंटरमिटेंट डिजीज की बात चल रही है। 238 में लिखा हुआ, when single dose has destroy after some time paroxysms appear then medicine give again. अगर आपने सिंगल डोज दिया है और कुछ आराम होने के बाद से फिर से फीवर शुरू हो रहा है तो आप तुरंत उस वक्त मेडिसिन दे दीजिए। If only occurs when noxious influence excite the intermittent fever such as marshy area. लेकिन ऐसा अक्सर होता नहीं है, अगर आप सही में टोटलिटी बना के मेडिसिन दिए हैं तो दोबारा रिलैप्स नहीं होता। अगर किसी पेशेंट में दोबारा रिलैप्स हो रहा है फीवर तो इसका मतलब वो कोई मार्सी एरियाज में रह रहा है, यानी कि डैम्प जगह पर रह रहा है। In such case permanent cure only possible when remove of removal of exciting cause. यानी कि देखो भाई, मेंटेनिंग कॉज अगर एक्साइटिंग कॉज बना हुआ है तो बंदा ठीक नहीं होगा, इसलिए आप सबसे पहले क्या करिए, मार्सी एरिया से उनको हटाइए, ठीक है। अगला लिख रहे हैं, but if fever again come a patient not under any exciting cause, यानी कि कोई भी मेंटेनिंग कॉज के अंदर नहीं है, यानी मार्सी एरिया में नहीं है, लेकिन आपने मेडिसिन दिया, क्योंकि हमने पहले क्या बोला था, ट्रीटमेंट में आपको कैसी मेडिसिन देनी है, रेयर मेडिसिन देनी है, ठीक है, कॉमन मेडिसिन देनी है, लेकिन उसके बाद भी बंदा ठीक नहीं हो रहा है तो then it means patient have psoric miasm, ठीक है, यानी कि पेशेंट के पास सोरिक मियाजम इन बैकग्राउंड है, तो आपको कैसी मेडिसिन देनी होगी, यानी कि एंटी सोरिक मेडिसिन, आपको पूरा एज ए होल केस लेना पड़ेगा। एपिडेमिक, अब दूसरा हम देख रहे हैं, पहला तो हम लोगों ने देखा epidemic of intermittent fever in non marshy district. पहले हमने देखा कि मार्सी वाले एरिया में लोगों को कैसे ट्रीटमेंट करेंगे, क्या था उनका। अब हम लोग नॉन मार्सी, जो लोग नॉन मार्सी एरिया में रह रहे हैं यानी डैम्प वेदर में नहीं रह रहे हैं, उनका क्या करेंगे, तो उनके लिए they are chronic disease, ठीक है। In such cases all the patient have same symptom and cause, ठीक है, क्योंकि ये लोग सारे लोग मेंटेनिंग कॉज के अंदर तो है नहीं, तो ऐसे ही एपिडेमिक जो है इंटरमिटेंट फीवर कैसे होते हैं बताओ, सेम सिम्टम और सेम कॉज के होते हैं, इसलिए totality of the symptom common to all. अगर आप टोटलिटी बनाएंगे तो सारे लोगों को एक ही सिम्टम आएंगे। So we found specific remedy to all, सारे लोगों की एक ही रेमडी निकलेगी, and remedy will be almost universal, और वो रेमडी जो निकल के आएगी वो सभी लोगों के लिए यूनिवर्सल होगी, उसे बोलते हैं हम लोग जीनस एपिडेमिक्स, ठीक है। ये पांच नंबर में दोस्तों पूछ लेता है जीनस एपिडेमिक्स किसे कहते हैं। तो ऐसी डिजीज साहब जो एपिडेमिक डिजीज हो, ठीक है, उनका जो है मार्सी एरिया से कोई कनेक्शन ना हो, सारे लोगों का सिम्टम एक ही हो, ठीक है, सारे लोगों का सिम्टम एक ही हो, मॉडलिटीज एक ही हो, ठीक है, तो उनकी जो है टोटलिटी बनने के बाद से जो मेडिसिन आएगी वो भी एक ही आएगी, और वही मेडिसिन जो है यूनिवर्सल होगा सारे लोगों का। तो ऐसी मेडिसिन को हम लोग जीनस एपिडेमिक्स कहते हैं, जो कि aphorism 241 में वाइवा में भी पूछ लेते हैं दोस्तों कि जीनस एपिडेमिक्स किस aphorism में है और क्या है ये, ठीक है। जैसे कोविड टाइम का अगर हम एग्जाम्पल लें, हालांकि aphorism में कोविड का एग्जाम्पल नहीं दिया हुआ है, तो क्या है, जैसे कि बहुत लोगों ने ब्लाइंडली आर्सेनिक एल्बम यूज किया, तो आर्सेनिक क्या बोल दी गई थी कि यह जीनस एपिडेमस है, क्योंकि सारे लोगों में एक ही सिम्टम आ रहे थे तो एक ही मेडिसिन निकल के आएगी। तो I hope genus epidemicus समझ में आ गया।
If first paroxysms uncured या treated improperly by allopathy then give. अगर कोई एलोपैथी कोई पहली बार, क्योंकि शुरू में तो हमारे पास आते नहीं लोग, तो अगर पहली बार वो एलोपैथी दवा खा के आ रहा है और वो अनक्योर्ड है, ठीक नहीं हुआ, तो हैनीमैन सर बोलते हैं क्या कि हाई पोटेंसी में आप कोई सल्फर या हीपर सल्फर, पेशेंट अगर थर्मल हॉट है तो आप सल्फर दीजिए, अगर पेशेंट का थर्मल चिली है तो आप हीपर सल्फ दीजिए। ये सेक्शन 242 में लिखा हुआ है। यानी कि कोई एलोपैथी मेडिसिन खा के आ रहा है और ठीक नहीं हुआ है तो आप सल्फर और हीपर सल्फ कोई एक सोच सकते हैं, दोनों नहीं देना है। तीसरा पार्ट है, हमने क्या पढ़ रहे हैं हम लोग, हम लोगों ने ए फेब्राइल और फेब्राइल, ए फेब्राइल को हमने पढ़ा, फिर फेब्राइल को तीन भा, चार भागों में बांटा था, चार भागों में से दो पार्ट पढ़ लिया। Third, very pernicious type of intermittent fever, यानी बहुत ही खतरनाक वाला इंटरमिटेंट फीवर हो तो क्या करेंगे आप, तो क्या करेंगे इसमें attacking individual not resident in the marshy district, ठीक है, यानी कि वो मार्सी एरिया में नहीं रह रहे हैं और उनको बहुत ही खतरनाक वाला इंटरमिटेंट फीवर हो गया, ये सेक्शन 243 में लिखा हुआ है। तो क्या होगा, give a treatment first like acute disease, पहले आप कॉमन मेडिसिन यूज करिए, ठीक है, then if not cure then give antipsoric medicine. अगर शुरू में वो ठीक नहीं हुआ तो आप क्या करिए, एंटीसोरिक मेडिसिन दीजिए। तो यानी ऐसे लोग जो कि इंडिविजुअल जो कि मार्सी एरिया में नहीं रह रहे हैं, उनको अगर बहुत खतरनाक वाली जो है फीवर हो गया तो क्या करेंगे, तो पहले आप कॉमन मेडिसिन दीजिए, फिर एंटीसोरिक अगर नहीं हो रहा है तो। Time of ready, time of administration of remedy, जैसे हमने पहले देख लिया कब देंगे हम, रेपिटेशन ऑफ डोज ये भी हम लोगों ने देख लिया कैसे देंगे, तो सब पीछे कैसे देंगे हम लोग, टाइम जब फीवर नहीं हो रहा हो, जब कम हो रहा हो, उस वक्त हम लोग मेडिसिन को देंगे। रिपीटेशन हम लोग अभी डिस्कस किए पीछे। इंडेमिक फोर्थ है endemic intermittent fever in marshy districts, section 244 में, यानी ऐसे लोग जो मार्सी एरिया में रह रहे हैं तो उनके लिए क्या सुझाव दे रहे हैं Hahnemann sir, if any person habitual in this area and remain in the good health, then it then if such patient come intermittent fever then it treated same dose, some dose of cinchona, ठीक है, यानी चाइना ऑफ करें। कोई पेशेंट अगर शुरू से ही हैबिचुअल हो गया है मार्सी एरिया में, ठीक है, यानी कि वो शुरू से ही मार्सी एरिया में रह रहा है तो ठीक है, वो तो हैबिचुअल हो गया गुड हेल्थ में, लेकिन अगर कभी उसे फीवर हो गया तो बोल रहे हैं कि शुरू के आप लोग कुछ डोज सिनकोना का दे दीजिए, वो ठीक हो जाएगा। लेकिन आल्सो सम एक्सरसाइज करें, उसको एक्सरसाइज वगैरह भी बताइए कि भाई साहब आप एक्सरसाइज वगैरह मेडिटेशन वगैरह भी करिए, ठीक है। If by cinchona fever not gone then give antipsoric medicine. अगर सिनकोना से नहीं जा रहा तो भाई आप टोटलिटी लीजिए, पूरा मेंटल वगैरह लेके केस निकालिए, एंटीसोरिक मेडिसिन दीजिए। If person left the marshy area in starting then it can cure itself. अगर वो शुरू में जैसे उसे फीवर शुरू हुआ और वो मार्सी एरिया को छोड़ के चला गया तो अपने आप वो हो सकता है क्योर हो जाएगा। रेस्ट are same मैंने लिखा है, यानी कि time of administration of remedy और रिपीटिशन ऑफ डोज, जो कि हमने पहले एक बार अच्छे से पढ़ लिया है, तो सारे लोगों में वही लिखना। एग्जाम में लिखना है, अगर आपको लग रहा है कि ये मेरा पेज नहीं भर रहा है तो आप लिखेंगे पूरी चीज़ों को, सेम एज बैक नहीं लिखेंगे, लिखना पड़ेगा आपको।
तो ये था पूरा दो तरीके के, जैसे कि हमने देखा क्या चीज़, हमने देखा क्या कि टिपिकल इंटरमिटेंट डिजीज और अल्टरनेटिंग। अब तक टिपिकल इंटरमिटेंट डिजीज हो रहा था। टिपिकल इंटरमिटेंट डिजीज को हम लोगों ने दो भागों में बांटा था, क्या चीज़, ए फेब्राइल और फेब्राइल। फिर फेब्राइल को चार भागों में पढ़ा, स्पोरेडिक पढ़ा हम लोगों ने, और कहाँ गया, फिर एपिडेमिक पढ़ा, ठीक है, intermittent fever non marshy areas में, वेरी परनीसियस टाइप का पढ़ा और एंडेमिक पढ़ा, ठीक है, ये चार हो गए। अब है टिपिकल के बाद से अल्टरनेटिंग डिजीज। अल्टरनेटिंग डिजीज जो है सेक्शन 231 एंड 232 में लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है? Disease in which certain morbid state alter at a certain, sorry, alter at a uncertain interval. कोई इनका इंटरवल फिक्स नहीं है, लेकिन हाँ होंगे। आज फीवर चढ़ा तीन बजे तो हो सकता है कल दो ही बजे चढ़ जाए, लेकिन टिपिकल इंटरमिटेंट डिजीज में फिक्स टाइम पे होता था और उसमें डिजीज भी सेम थी। इसमें कोई ज़रूरी नहीं है कि डिजीज ही डिजीज सेम हो। आज फीवर था तो कल जो है रूमेटिज्म था, फिर रूमेटिज्म ठीक हुआ, अगले दिन फिर जो है फीवर आ गया। तो कोई ज़रूरी नहीं है कि जो है इसमें डिजीज सेम हो और टाइम सेम हो, लेकिन हाँ रिकर कर रही है, morbid state of different kind, ठीक है। जैसे मैंने एग्जांपल दिया, पेन इन लेग का कम हो रहा है तो ऑप्थेल्मिया, जैसे आई में कोई प्रॉब्लम है वो बढ़ जा रही है, या ऑप्थेल्मिया कम हो रहा है तो लेकिन, तो ये एक दूसरे को अल्टरनेट, नाम से ही लग रहा है अल्टरनेट डिजीज, डिजीज भी क्या कर रही है, अल्टरनेट कर रही है, तो इसको अल्टरनेट डिजीज कहते हैं। बाकी सारे चीज़ों का क्योर कैसा होगा, टोटलिटी बनाएंगे, एंटीसोरिक मेडिसिन देंगे, उसके बेसिस पे करेंगे। दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज के डेट में आपको नंबर ऑफ पेशेंट जो है फीवर के मिलेंगे और उसमें पीरियोडिसिटी आपको मार्क्ड मिलेगी। जिनका क्रोनिक फीवर हो गया उनमें पीरियोडिसिटी। और दोस्तों एलोपैथ वाले लोग मेरे हिसाब से ये लोग ठीक नहीं कर पाते इसको, ठीक है। तो आप इस चीज़ को अच्छे से पढ़िए और सेक्शन 231 से 244 तक आप इसको विजिट करिए, ठीक है। Organon को जरूर विजिट करिए, चाहे कोई भी लेक्चर यूट्यूब से देखिए या कहीं से भी देखिए, लेकिन Organon को जरूर एक बार पढ़िए आप लोग कि वो क्या कहना चाह रहे हैं। वैसे मैंने पूरी लाइनें Organon की बोली हैं और सारा चीज़ एक एक aphorism Organon का एक्सप्लेन किया है। तो दोस्तों I hope समझ में आया होगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए। Thank you.